हेलो दोस्तों आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल प्रेंट जंक्शन पानीपत में इस वीडियो में आप देखेंगे के टीक प्लाई पर वॉलनट पॉलिश कैसे की जाती है यह देखिए मैंने इस पर गुग्लोस फिनिश फाइनल किया हुआ यह प्यूग्लोस है कि इसमें आप देखेंगे कि टीक प्लाई पर जो बेस बनाया जाता है और वॉलनट स्टेनर कैसे लगाई जाती है और सिल्डर की भराई कैसे की जाती है मुझे देखिए ग्लोस फिनिश इस पर फाइनल हुई पड़ी है इस वीडियो मेंने दो चीज़े कवर किया है देखिए जैसे इस पर टीक प्लाई लगी हुई है इस टीक प्लाई के अंदर जो आपको किले नजर आ रही है इन कीलो को हमने थोड़ी और कील की साहथा से आंदर दबादेना है इसको थोड़ा- 선택 करने के बाद में हमने वृलनेट कलर का वुट फिलर ले लिया है क्योंकि हमने वृणर का यह प्मलिश करने है अगर आप नैच्रल पॉलिश करना चाहते हैं तो टीक वूड़ ले लीजिएगा यह वूड़ वूड़ फिलर है इसमें मैंने थोड़ा ब्राउन पॉड़र भी मिला रखा है कि यह देखिए इसे हमने ऐसे हैंडल पत्ती से यह जो आपको वेलबल हो मार्किट से वह आप ले सकते हैं उससे जो है जो कीलो वाले छेद होते हैं इनमें हमने वूड़ फिलर इसमें बढ़ देना है इससे इसकी रिपेरिंग हो जाएगी इसको थोड़ा टाइट ही बढ़ना दोस्तों क्योंकि यह बैठ भी सकता है इसलिए टाइट वूड़ फिलर इसमें बरेंगे यह देखिए उपर तक इसमें वूड़ फिलर बढ़ चुका है कि यह बेस बनाने का में स्टेप होता दोस्तों कि इतने रिपेरिंग इसमें सूख रही है इतने हम इस पर अखवार लगा रहे हैं ताकि जो साइड की जो पॉलिश वाली कवर करने जुरूरी होती है चोखाट यह दिवारों को कि देखे 220 नंबर का रेगमार मेंने ले लिया है और 220 नंबर का रेगमार इस पर लगवाया जाना है कि इससे जो है रेशे की दिशा में चलाना जुरूरी है दोस्तों कि इसको जैसे जैसे रेशा है वैसे इसकी गिसाई करेंगे जिस तरफ रेशा घुम रहा है उसी तरफ हाथ चलाकर इसे गिसाई करना होता है यह देखिए इतना एक गिस चुका है इतना भी बाकी है यह देखिए इसे पूरा गिसने के बाद मैंने इस पर वॉलनर्स टेनर का एक हाथ लगा दिया है वॉलनर्स टेनर कैसे लगा जाती है वह मैं आपको भी दिखाता हूं मैंने इसके साथ में एक डिजाइन भी कवर किया है यह देखिए इस पर भी मैंने ऐसा ही सेम बेस बनाया है जो मैंने भी कीटो वाले डिजाइन पर बना रखा था वैसा ही बेस इस पर बन चुका है अब हम इस पर टेनर लगाएंगे अगर आप टेनर नहीं लगाना जाते नैच्रल करना चाहते हैं तो टेनर मत लगाईए सिधा सिले लगा दीजिए अभी हमें इसे वॉलनट टेनर लगाना है तो इसलिए मैंने वॉलनट टेनर ले लिए हैं क्याइर और इसे मल मल के कपड़े की साहिता की से मैं अएसे लगा रहाऊं मैंने दो कपड़े लिए हैं दोस्तों एक से मैं इस टेनर को अप्लाईए करता हूं तो दूसरे कपड़े से इसको साफ किया जाता है ताकि इस पर धबये नहीं आ जाएं क्यूंकि पलाइए कलर को जाउजाप पर खती आ तो बांग इया एक्स्ट्रा कलर दूसरे कपड़े से साफ करे लिए जाता है भूआ है तो इजिए कारियर आपको करे दिखा रहा है कि दूसरे कपड़े से इसको साफ कर लिए सब्सक्राइब कि यह ढर्द घती है कि हमने सारे डिजाइन को पहले अच्छा से स्टेनर कर लेना है कि और साथ के साथ सफाई भी करते रहने हैं लगने से देखिए दोस्तों यह कलर चेंज हो दिया स्पलाई का अब ब्राउन शेड में दिखाई दे रही है झाल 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 अगर आपको से थोड़ा लाइट केलर करना है तो इसमें थोड़ा थीनल भी मिला सकते हैं यह देखिए इसमें है कि इस पर हम सिल्ण लाने जा रहे हैं यह मगले हैं इसका हड़नर है कि और यह प्यूदी नर रहा है एक लेटर अगर प्यूर ले रहे हैं अदा लेटर अदर हाडनर और आधा लिटर के करीब ही प्यू तीनर इसमें मिला लिए हमने चिल्टर बना लिया है कि एक देखने में पीला-पीला पन होता इसमें क्योंकि हमने जो इसको कलर करना था तो हमने कलर वाले डिबे में ही सीलर बना लिया था अब अब अपने सीलर की इस पर अच्छे से बराई करनी है इस इन चारहत इस पर अच्छे से लगा देंगे जैसे जैसे इस पलाई में चमक आएगी तो समझ लीजिएगा कि जब असीलर की बराई अच्छे से हो गई है जैसे तीन चारहत में इस पर बराई अच्छी आ जाती है फिर हमने इसको 220 नमबर से गिसाई करके इसकी रिपेरिंग चेक कर लेनी है अगर कहीं रिपेरिंग हो तो फिर रिपेरिंग के बाद एक बार दोबारा सिलर डलता है जिससे कि यह नसे पूरी लकड़ी की भर जाती है इसके बाद हमने उसकी 320 नमबर से गिसाई करनी पड़ती है तब हम उसके बाद जाकर प्यू ग्लोस फाइनल कर पाते हैं यह देखिए अभी इस पर माल लगा जा रहा अच्छे से बराई की जा रही है क्योंकि सिलर के बराई इतने अच्छी होगी अच्छी ग्लोस में फिनिश आएगी इस चैनल पर आपको दोस्तों डी को पेंट रोल पेंट इन सब सरे लेटेड सारी वीडियो मिलेंगी आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं कि यह देखे दोस्तों इस पर चमक आने लगी है कि इसमें भराई ठीक टाक हो गई है कि अब इसकी 220 नंबर से किसाई होगी फिर रिपेर चेक करके एक बार दोबारा इस पर सिलर किया जाएगा जो मैंने शुरुआत में जो इटो वाले स्टैप आपको दिखाए थे जिसका बेस बनाया था उसकी भी में प्यू सिलर से ही बराई गर दे रहा हूं कि देखिए इसमाई पी चमक अलगे लिए अब इस पर हमने दूसरा हाथ भी लगाना है कि डबल सिलर के बाद दोस्तों हमने इसकी 320 नंबर से गिसाई अच्छे से करवानी है ताकि कहीं पर भी सिलर की चमक न रह जाए तो कि ग्लोस लगाने से पहले दोस्तों इसको अच्छे से गिसाई करना जरूरी होता है अब लगाने की पूरी वीडियो का लिंक में आई बटन में वी दे दूँगा और डिस्क्रिप्शं में डाल दूँआ क्योंद आप उसमें Gloss application कैसे करते हैं उसका पूरा वीडियो आप सेमी gloss का भी देख सकते हैं matte finish का और Gloss finish का सब्सक्रिण आप description में जाकर देख से रहें यह देखी है प्यूँ क्लोस के अंदर भी प्यूँति इनरे ढलता यह प्यूँ इस पर लग बग तीन आत प्यू ग्लोस के डाले गए हैं दोस्तों तीन आत प्यू ग्लोस डलने के बाद या ऐसे चमकने लगे गई है वीडियो अच्छे लगे तो दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा और लाइक का बटन दबा दीजेगा अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेर करना ना भूलिएगा दोस्तों और तरफ ग्लोस जो है एक वोली चड़ चुकी है यह फिनिश ऐसी रहने आ लिए दोस्तों कि इसमें कोई फिनिश में फरक नहीं आएगा यह देखें दूसरे डिजाइन पर भी जो है ग्लोस अच्छे से दिखाई देए आपको कि अच्छे से लिए टेखें दूस्तों कि वोला है यह देखें भी में बढको कि देखिए हर तरफ इसमें जो है ग्लोस पराबर डल हुई है इसकी फिनिश ऐसी रहेगी दोस्तों देखिए मैं आपको इस पर हाथ लगा के दिखा रहा हूं इस चार पास दिन बाद की वीडियो है देखिए बिल्कुल सोख चुगी है और उसमें ग्लोस में कोई फरक नहीं है वीडियो अच्छे लगे तो दोस्तों लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजिएगा ताकि जो आने वाले वीडियो है उसको आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे कि वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ झाक झाल से क objective है उन्यवार य दोस्तों मिलती लोगे का अ हुआओवार य और मरें यह जूंद्बग एष्ब़ दोस्तों मिलती रहे चैनल कि अ कि अ कि अ ग